Hello friends, welcome to study valley. आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे आगे जो अप्रैल में आपका केवीएस का वैकेंसी आने वाला है, उसमें अगर किसी कैंडिडेट का जॉब लगता है तो उस कैंडिडेट को KVS PRT के लिए फर्स्ट मंथ का salary कितना मिलेगा, उसको आज हम डिटेल में इस वीडियो में जानेंगे। पिछले साल का जो वैकेंसी आया था उसमें जिस भी कैंडिडेट का जॉब लगा था उस कैंडिडेट को फर्स्ट मंथ का salary जितना मिला था, इस कैंडिडेट को उससे बहुत ज़्यादा मिलेगा। और कितना ज़्यादा मिलेगा चलिए उसको डिटेल में देख लेते हैं। बहुत कुछ चेंज हो चुका है इस बीच में। और कल हमने जो है लाइब्रेरियन का वीडियो बनाया था, उसमें उसका जो salary को डिस्कस किया गया है उसको भी आप चाहें तो देख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो आपके लिए जो कुछ भी डाटा ज़रूरी है सिर्फ मैंने उसी को ही रखा है, जो कुछ आपके लिए ज़रूरी नहीं है मैंने उसको हाइड कर दिया है। तो सबसे पहले शुरू करते हैं बेसिक पे से, जो कि अभी आपका पैंतीस हज़ार चार सौ मिल रहा है और पहले भी आपको ये इतना ही मिलता था। कुछ चेंजेस जो हैं उसको हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। उसके बाद जो है डीए, डीए आपको अभी मिल रहा है बेसिक पे का इकतीस परसेंट, पहले ये आपको मिलता था सत्रह परसेंट। तो अगर आप पैंतीस हज़ार चार सौ का इकतीस परसेंट निकालेंगे तो वो बनेगा दस हज़ार नौ सौ चौहत्तर रुपये बनेगा। ठीक है, और आपका जो ट्रांसपोर्टेशन अलाउंसेस है ये अपने सिटी के हिसाब से वेरी करता है। जैसे कि आप एक्स सिटी में जॉब कर रहे हैं या वाई सिटी में या फिर जेड सिटी में, उस सिटी के हिसाब से आपको मिलता है। तो आपका ट्रांसपोर्टेशन अलाउंसेस हम तीनों सिटी का डिस्कस करेंगे। पहले डिस्कस कर लेते हैं एक्स सिटी का। तो एक्स सिटी में आपको मिलता है ट्रांसपोर्टेशन अलाउंसेस छत्तीस सौ रुपये और डी ए ऑन टी ए, यानी यानी कि आपको जो जितना भी टी ए मिल रहा है उसका इकतीस परसेंट होता है डी ए ऑन टी ए। ठीक है, तो छत्तीस सौ का इकतीस परसेंट बनेगा कितना, ग्यारह सौ सोलह रुपये बनेगा। ग्यारह सौ सोलह रुपये आपका जो है डी ए ऑन टी ए बनता है। लास्ट जो है आपका H R A, house rent allowances जो है आपको ये भी अपने सिटी के हिसाब से आपको मिलता है। हम पहले कैलकुलेट कर रहे हैं एक्स सिटी का, तो एच आर ए जो है एक्स सिटी में मिलता है चौबीस परसेंट, वाई सिटी में मिलता है सोलह परसेंट बेसिक का, और जेड सिटी में आपको मिलता है आठ परसेंट अपने बेसिक का। ठीक है, तो हम अभी कैलकुलेट कर रहे हैं एक्स सिटी का, तो आपको एक्स सिटी में एच आर ए मिलेगा आठ हज़ार चार सौ छियानवे रुपये। ठीक है, यहाँ पे प्लेस नहीं है तो यहाँ पे लिख दिया मैंने आठ हज़ार चार सौ छियानवे रुपये जो है आपको एक सिटी में मिलता है एच आर ए के लिए पी आर टी में। तो इन सबको मिलाने से आपका बनता है ग्रॉस salary. तो आपका जो ग्रॉस salary बनता है वो है उनसठ हज़ार पाँच सौ छियासी रुपये। उनसठ हज़ार पाँच सौ छियासी रुपये आपका ग्रॉस salary बनता है। लेकिन उसमें से कुछ डिडक्शन भी होते हैं, जैसे कि प्रोफेशनल टैक्स, इसके लिए आपका जो है हर महीने दो सौ आठ रुपये डिडक्ट होता है। एम्प्लॉय स्कीम के लिए आपका कटता है, वेलफेयर स्कीम के लिए सिक्सटी रुपीज़ हर महीना। इनकम टैक्स जो है आपका बेसिक और डीए को मिला के उसका टेन परसेंट जो है आपका एनपीएस के लिए कटता है, जो कि अभी चार हज़ार छः सॉरी एनपीएस के लिए जो आपका कटता है वो है चार हज़ार छः सौ सैंतीस रुपये और बचा इनकम टैक्स। इनकम टैक्स को आप मान लीजिए एक हज़ार रुपये, ठीक है। तो आपका टोटल डिडक्शन जो कुछ भी कटेगा आपके अकाउंट से वो टोटल हो रहा है पाँच हज़ार नौ सौ पाँच रुपये। तो आपका टोटल डिडक्शन होगा पाँच हज़ार नौ सौ पाँच रुपये, ठीक है। तो अगर आप अपने ग्रॉस salary में से टोटल डिडक्शन को जो अगर माइनस कर लेंगे तो आपका जो है नेट salary बनेगा, यानी कि जितना salary आपके अकाउंट में क्रेडिट होता है, ठीक है। तो आपका जो है ग्रॉस salary में से टोटल डिडक्शन को माइनस करने के बाद आपका नेट salary बनता है एक सिटी में तिरपन हज़ार छः सौ इक्यासी रुपये, ठीक है। तो इतना आपको मिलता है KVS PRT में एक सिटी के कैंडिडेट को, ठीक है। अब डिस्कस करते हैं वाई सिटी के कैंडिडेट के लिए। तो पीआरटी में एक वाई सिटी में जो कैंडिडेट जॉब करता है उसको मिलेगा कितना, बेसिक तो सेम रहेगा पैंतीस हज़ार चार सौ, उसमें कोई भी चेंजेस नहीं। उसके बाद आपका जो है डीए, डीए में भी कोई चेंज नहीं, वहाँ पे भी इकतीस परसेंट और यहाँ पे भी मिलेगा आपको इकतीस परसेंट, जो कि बनेगा दस हज़ार नौ सौ चौहत्तर रुपये, ठीक है। ट्रांसपोर्टेशन अलाउंसेस में जो है चेंज होता है, वहाँ पे मिलता था आपको छत्तीस सौ रुपये, वाई सिटी में आपको मिलेगा अठारह सौ रुपये ट्रांसपोर्टेशन अलाउंसेस, ठीक है। एच आर ए में भी चेंजेस होता है और D A on T A तो बदलेगा, क्योंकि अठारह सौ रुपये का अगर आप D A on T A निकालेंगे, यानी कि इसका इकतीस परसेंट निकालेंगे, तो वो बनेगा फाइव फिफ्टी एट रुपीज़ आपका बनता है, ठीक है, D A on T A. और एच आर ए जो है आपको मिलता है सोलह परसेंट बेसिक का, जो कि एक वाई सिटी के कैंडिडेट के लिए मिलता है पाँच हज़ार छः सौ चौंसठ रुपये, ठीक है, पाँच हज़ार छः सौ चौंसठ रुपये आपको मिलेगा एच आर ए। इन सबको मिलाने के बाद आपका ग्रॉस salary बनता है चौवन हज़ार तीन सौ छियानवे रुपये, fifty four thousand three hundred ninety six rupees जो है आपको मिलता है H R A Y city में। इसमें से आपने जो जो कुछ भी डिडक्शन होना था, एक्स सिटी में जितना डिडक्शन होना था, वाई सिटी के कैंडिडेट के लिए भी डिडक्शन वही सेम है, कोई चेंजेस नहीं है। वहाँ पे आपका टोटल डिडक्शन बनता था पाँच हज़ार नौ सौ पाँच रुपये और यहाँ पे भी जो है आपका टोटल डिडक्शन पाँच हज़ार नौ सौ पाँच रुपये ही होगा। तो ग्रॉस salary बन रहा था आपका चौवन हज़ार तीन सौ छियानवे रुपये और आपका जो है टोटल डिडक्शन बन रहा है पाँच हज़ार नौ सौ पाँच रुपये। इसको माइनस करने के बाद आपका जो है नेट salary बनेगा, वो बनेगा आपका अड़तालीस हज़ार चार सौ इक्यानवे रुपये K V S P R T के लिए। इतना अच्छा salary K V S P R T में देख सकते हैं, वाई सिटी में भी, जो कि आपका अड़तालीस हज़ार चार सौ इक्यानवे रुपये बनता है वाई सिटी के कैंडिडेट के लिए। फिर देख लेते हैं जेड सिटी, अगर कोई कैंडिडेट जेड सिटी में जॉब करता है K V S P R T में तो उसको जो है कितना salary मिलेगा। बेसिक पे में कोई चेंज नहीं होगा, जो कि पैंतीस हज़ार चार सौ वही रहेगा। डीए भी वही रहेगा, कोई चेंजेस नहीं होगा, दस हज़ार नौ सौ चौहत्तर रुपये। और आपका जो है टीए में, वाई सिटी में जितना आपको टीए मिलता था, जेड सिटी में भी आपको उतना ही टीए मिलेगा, जो कि अठारह सौ रुपये है, ठीक है। तो अठारह सौ रुपये आपको जो है टीए मिलता है। अठारह सौ रुपये का अगर आप डीए ऑन टीए निकालेंगे वो बनेगा फाइव फिफ्टी एट रुपीज़। और लास्ट में आपका जो है एच आर ए, ये जो है आपका salary को बहुत ज़्यादा घटा देता है। एच आर ए आपको मिलता है बेसिक का आठ परसेंट, तो बेसिक का आठ परसेंट अगर आप निकालेंगे पैंतीस हज़ार चार सौ का आठ परसेंट, तो वो बनेगा कितना, दो हज़ार आठ सौ बत्तीस रुपये, two thousand eight hundred thirty two rupees जो है आपका बनता है एच आर ए। इन सबको मिलाने के बाद आपका जो ग्रॉस salary बन रहा है एक जेड सिटी के कैंडिडेट के लिए, वो है fifty one thousand five hundred sixty four rupees, ठीक है। इसमें से डिडक्शन वही सेम रहेगा, इसमें कोई चेंजेस नहीं। पहले आपका जैसा कट रहा था जितना रुपीज, यहाँ पे भी वही रहेगा, यानी कि पाँच हज़ार नौ सौ पाँच रुपीज़ आपका डिडक्शन होगा। इनमें से अगर माइनस कर लेंगे ग्रॉस salary में से आपका डिडक्शन को माइनस करने से आपका जो है नेट salary मिलेगा, जो कि एक जेड सिटी के कैंडिडेट के लिए नेट salary बनता है forty five thousand six hundred fifty nine rupees, ठीक है।
इस salary स्लिप में आपका कहीं पे कुछ डाउट रहा हो तो नीचे कमेंट ज़रूर करें। अगर आप केवीएस का प्रिपरेशन कर रहे हैं, किसी भी पोस्ट के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो नीचे हमारा TELEGRAM group का लिंक दिया हुआ है, आप उसे ज़रूर ज्वाइन कर ले। वहाँ पे हम बहुत सारे फ्री स्टडी मटेरियल आपको प्रोवाइड करते हैं और बहुत सारे अपडेट्स भी आपको प्रोवाइड करवाते हैं। और जब भी केवीएस का वैकेंसी आएगा हम कोशिश करेंगे आपको जो है बहुत सारे कोर्सेज और बहुत सारे क्लासेस फ्री में देने के लिए। और हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। कल हमने जो है लाइब्रेरियन के salary के ऊपर वीडियो बनाया था, उसको भी आप चाहें तो देख सकते हैं, ठीक है। अगर आप आगे आप कौन से टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहते हैं नीचे कमेंट जरूर करें, हम उसके ऊपर जरूर वीडियो बनाएंगे। आज के लिए इतना ही फ्रेंड्स, मिलते हैं किसी अगले वीडियो में। Thank you.